हाई एवरीवन वेलकम टू माई चैनल कल हमने इसमें यूरिया और ग्लुकोज सुरी नोट ग्लुकोज सल्फर का इसमें छट्काव किया वह जो फर्टिलाइजर है मैं कल करेक्ट करता हूं मैंने कल हैक्टर बोला था बट मैं अभी बिगा में आपको समझाता हूं हम लोगों हमने 35 kg यूरिया और उसमें 9 kg सल्फर मिक्स किया था तो हमने इस इसको इस पूरे में रखा है तो इसमें हमने 35 kg यूरिया और और 9 kg अराउंड 9 kg हमने सल्फर दोनों मिक्स करके इसमें छिटकाव किया था और हमने वन स्किप किया तो जिसमें पानी दिया था उसमें हमने यह फर्टिलाइजर रखा था इसको स्किप किया था क्योंकि इसमें पानी नहीं दिया है और फिर हमने इसमें दिया था यूरिय तो एक स्किप किया था और जिसमें पानी गया था उसमें उमने पर्टिलाजर रखा था क्योंकि ये सही तरीका है अगर जिसमें पानी पहला थे उसमें आप चिट्काव कर सकते हैं अगर ज्यादा बारिश होती तो हम सब में डाल दें बारिश इतनी नहीं हुई और मैं इसके डिफ्रेंट स्टेजिज आपको बता दू कोटन के गिमी वन सेकंड तो कोटन जब कोटन का ग्रोफ स्टार्ट होता है तो ये फर्स स्टेज होता है इसको स्क्वेर बोलते है और चाप्पू गुजरादी में इसको चाप्पू बोलते है ये कोटन हिंदी में का पास वर्ग बोलते है ये इसका ग्रोफ चाल होता है तो दिस इस ता फर्स फर्स स्टेज और सेकंड स्टेज में ये इसको फ्लावरिंग होता है ये सेकंड स्टेज है तो इसके बाद ये ये कितने दिन रहता है लेता है मैं आपको बता दू आई हैव पीस पेपर आई हैव रिटन डाउन तो मैं ये जो कपास वर्ग है स्क्वेर वो अराउंड 27 से 38 डेज लेता है ये जब कपास लगया इसके बाद ये 37 तो 38 डेज के अंदर ये बन जाता है और स्क्वेर के बाद ये फ्लावर ये सेकंड स्टेज है ये फ्लावर ये ये वाइट पेटल है इसको वाइट पेटल बोलते है और ये लेता है स्क्वेर टू फ्लावर फूल बोलते है उसको 20 से 25 दिन जैसे स्क्वेर हो गया 27 तो 38 इसके बाद 20 से 25 दिन में ये बन जाता ह इसके बाद इसके बाद यह स्टेज आता है जो इसका शाहिद यह वाइट पेटल है और यह पिंग पेटल बन जाता है पिंग फ्लावर हो जाता है और यह चाहिद 24 आर्ट में या एक ही दिन में कनवट हो जाता है जाओ और यह उसका फोर्थ स्टेज है यह बॉल होता है कपास गैंद बोलते है उसको और यह उसको इंग्लिश में कॉटन कैप्शूल भी बोलते है बॉल भी बोलते है और इसका फ्लावर टू और यह पूरा कल्टिवेट हो जाता है open open हो जाते है तो उसमें से कपास मतलब बहार आता है तो इसका पूरा flower to open ball तो पूरा कपास का जो full open ball हो 45 to 65 days के अंदर ये बन जाता है और ये पूरा planting to harvest still the last stage it will take around 130 to 160 days ओके थैंक यू, बाइ-बाइ, share like and subscribe जाता है